नमस्कार दोस्तों, बात करने जा रहा हूं जूता चप्पल बनाने वाली कंपनी और कंपनी का नाम है BATA INDIA Ltd. जी हाँ दोस्तों, कंपनी पेंडेमिक के बाद बिल्कुल भी चलते हुए नजर नहीं आ रहा है। बात करेंगे अभी भी कंपनी दोस्तों अंडर वैल्यूड नजर आता है। मुझे तो लगता है कि आने वाले समय में बहुत जल्द कंपनी अपना 2000 का आंकड़ा भी छू सकता है दोस्तों। ऐसे में आप बिल्कुल इस कंपनी को नज़रअंदाज ना करके इसमें आप एक्यूमुलेट करके या इन्वेस्टमेंट करके आराम से चल सकते हैं दोस्तों। कंपनी के ऊपर डिटेल में चर्चा करेंगे, कंपनी के बिजनेस को देखेंगे, इनकी फाइनेंशियल पैरामीटर को भी डिटेल में चेक करेंगे। पहले आइए कंपनी के ऊपर थोड़ा सा नज़र डालते हैं, कंपनी के जो बिजनेस है इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। कंपनी देखिए रिटेल स्टोर्स इनका कितना है, एक हज़ार पाँच सौ छब्बीस नंबर्स ऑफ रिटेल स्टोर्स इनके पास हैं दोस्तों, इंक्लूडिंग फ्रेंचाइजी स्टोर, जिनके जो फ्रेंचाइजी स्टोर्स हैं इनको मिला के टोटल एक हज़ार पाँच सौ छब्बीस स्टोर्स हैं। Four strategically located manufacturing units हैं, चार यूनिट्स में कंपनी अपना मैन्युफैक्चर करते हुए नजर आता है शूज और जो भी है चप्पल वगैरह। 21 million footwear pairs production capacity per annum, देखिए जबरदस्त प्रोडक्शन कैपेसिटी कंपनी यहाँ पर रखता है। 2.98 million square feet of retail space across India, देखिए कितना इनका स्टोर्स फैले हुए हैं पूरे भारतवर्ष में। Thirty one thousand nine, thirty one point nine seven million footwear pair sold this year, देखिए इकतीस दशमलव नौ सात मिलियन फुटवेयर यहाँ पर ये आपको सेल करते हुए नजर आ रहे हैं। टर्नओवर की बात करेंगे, देखिए सत्रह हजार तिहत्तर मिलियन टर्नओवर यहाँ पर दिख रहा है दोस्तों 2020-21 फाइनेंशियल ईयर में। नेक्स्ट बात करते हैं कंपनी के और कुछ पैरामीटर के ऊपर। कंपनी आइए देखते हैं यहाँ पर आने वाले समय में क्या करने वाला है और इसका ग्रोथ स्ट्रेटजी क्या है, इसके ऊपर नज़र डालते हैं। यहाँ पर अगर देखेंगे company footwear major Bata India Limited will focus on expansion in small towns. जी हाँ दोस्तों, इनका फोकस कहाँ पर है, छोटा छोटा टाउन जो कस्बे हैं, तहसील हैं, यहाँ पर इनका टारगेट अभी बने हुए हैं, बना हुआ है। And online channels as part of its efforts, देखिए ऑनलाइन, ये देखिए डिजिटल चैनल के ऊपर भी इनका फोकस बढ़ रहा है, क्योंकि पूरा भारत ही दोस्तों यहाँ पर डिजिटल होने वाला है। सब कोई अब यहाँ पर जो है ऑनलाइन परचेजिंग के ऊपर विश्वास रख रहे हैं। To save cash through enhanced productivity, company अपना जो है सेव कर रहा है कैश को, प्रोडक्टिविटी को एनहांस कर रहा है, कॉस्ट रिडक्शन, कॉस्ट को भी अपना रिड्यूस करते हुए नजर आ रहा है। एंड टाइट इन्वेंट्री मैनेजमेंट, देखिए अपने इन्वेंट्री को भी टाइटली मैनेज कर रहा है दोस्तों, जितना ज़रूरत है रॉ मटेरियल उतना खरीद रहा है। ये देखिए कंपनी पूरा फूंक फूंक के अपना पैर जो है यहाँ पर रख रहा है। To overcome the challenges of the pandemic situation, देखिए पेंडेमिक को इसको ओवरकम करना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों, इसलिए देखिए कंपनी यहाँ पर पूरा काफ़ी सतर्कता से साथ काम करता हुआ नजर आ रहा है, अपना कॉस्ट रिड्यूस कर रहा है, प्रोडक्टिविटी के ऊपर ध्यान दे रहा है और इन इन्वेंट्री के ऊपर भी टाइटली मैंने इन्वेंट्री को मैनेज करते हुए नजर आ रहा है। इसमें देखिए the company saved more than 100 crore account of account of rent news on account of rent negotiation. देखिए 100 करोड़ यहाँ पर सेव कर लिया है कंपनी, कहाँ से रेंट की जो नेगोशिएशन है यहाँ से, vendor cost negotiation and consolidating office spaces. यहाँ पर देखिए कंपनी जो ऑफिस स्पेसेस है यहाँ से ये कंपनी अपना जो है हंड्रेड करोड़ का हंड्रेड करोड़ रुपया सेव भी कर लिया है। It also implemented project Thrive, Thrive नामक एक प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट किया है to reduce dependency on imports and shifted to local sourcing. Local sourcing के ऊपर यहाँ पर शिफ्ट हो रहा है। Bata continue to expand its retail network through franchise channel. Franchise channel को और भी मजबूत कर रहा है to open a total 64 franchise store. देखिए आप समझ पा रहे हैं, in smaller towns and cities, taking the total 220 franchise stores. अब 220 फ्रेंचाइजी स्टोर्स इनके पास हो गए हैं। Bata India ji strategically position to harness the present challenges. देखिए प्रेजेंट चैलेंजेस को ये मुकाबला कर रहा है दोस्तों। Given the strength of its brands, brand को इसमें ब्रांड को स्ट्रेंथन करते हुए innovations, capability, retail foothold and growing online presence in footwear and accessories categories. ये देखिए इनोवेशन, कैपेबिलिटीज, रिटेल फुट, यहाँ पर देखिए ऑनलाइन प्रेजेंस देखिए अपना ब्रांड को अभी भी कंपनी मजबूत करके बना के रखा है दोस्तों, और यही कंपनी का स्ट्रेंथ है। मुझे लगता है तो कंपनी तो बढ़िया और ज़बरदस्त यहाँ पर स्ट्रेटजी के साथ काम करते हुए दिख रहा है दोस्तों। जब ये पटरी पे आ जाएगा, सब कुछ नॉर्मलाइज हो जाएगा दोस्तों, इनका भी रिजल्ट जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेहतरीन होने लगेंगे और ये शेयर भी चलेगा दोस्तों और मल्टी बैगर रिटर्न बना के आपको देगा। नेक्स्ट आइए कंपनी के और कुछ पैरामीटर को नजर डालते हैं। कंपनी के जो प्राइस परफॉर्मेंस है इसको थोड़ा सा यहाँ पर देख लेते हैं मनी कंट्रोल वेबसाइट में। कंपनी की अगर बात करेंगे दोस्तों रिटर्न प्रोफाइल के को, तो यहाँ पर देखिए ज़्यादा कुछ कंपनी रिटर्न नहीं दिया है। पिछले तीन साल में सिर्फ 76.34% का रिटर्न है, एक साल की अगर बात करेंगे अट्ठाईस दशमलव दो नाइन परसेंट का रिटर्न जून जनवरी से लेके जुलाई के बीच फ्लैट दिख रहा है, दो दशमलव पाँच जीरो परसेंट का सिर्फ रिटर्न बना के दिया है। डिलीवरी परसेंटेज में देखिए इकतालीस दशमलव वन टू परसेंट की डिलीवरी एक महीने की एवरेज डिलीवरी है और तीस दशमलव फोर जीरो ये जो, जो देख पा रहे हैं ये दोस्तों एक हफ्ते की एवरेज डिलीवरी आपको नजर आएगा। पिछले ट्रेडिंग सेशन में बत्तीस दशमलव पाँच एट परसेंट की डिलीवरी उठाया गया था और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में देखिए पच्चीस दशमलव थ्री सिक्स परसेंट की डिलीवरी शेयर्स में उठाया गया है। ज़्यादा ज़बरदस्त डिलीवरी तो नहीं है दोस्तों यहाँ पर लोग, बट यहाँ पर खरीद रहे हैं, ठीक ठाक डिलीवरी कंपनी के ऊपर उठाया जा रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे कंपनी के नंबर्स, कंपनी का नंबर्स क्वार्टरली कैसा चल रहा है इसको देखते हैं। पहले आइए कंपनी के जो रेवेन्यू है इसके ऊपर नज़र डालते हैं। नीचे चले अगर हम रेवेन्यू को देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर देखिए कंपनी का जो रेवेन्यू है ईयर वाइज देखिए यहाँ पर दो सौ, दो हज़ार सत्रह में दो हज़ार चार सौ चौहत्तर करोड़ सब कुछ ठीक था, अठारह में भी बढ़िया ग्रोथ दिखाया, 2019 में भी देखिए यहाँ पर इनका ग्राफ को अगर देखेंगे आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में मिल जाएगा 2020 तक। बट जैसे ही पेंडेमिक आया 2020 में दोस्तों, पेंडेमिक घुसा, यहाँ पर देखिए कंपनी को अब तक तबाह करके रखा है, कंपनी को चलने ही नहीं दिया है। ये देखिए यहाँ पर 2021 में सिर्फ 1708 करोड़ का रेवेन्यू आया है, क्योंकि कंपनी के हर स्टोर्स बनते चारों तरफ तरफ लॉकडाउन तक आदमी बाहर ही निकल रहे थे, तो ये कंपनी कहाँ यहाँ पर अपना चप्पल जूता बेचेगा और कहाँ से इसका रेवेन्यू आएगा। ये देखिए 89 परसेंट, एट्टी नाइन करोड़ का यहाँ पर आपको घाटा होते हैं कंपनी के दिखेगा 2021 यहाँ पर। और यहाँ पर देखेंगे 2017 से लेके 2020 के बीच बढ़िया चल रहा था कंपनी, यहाँ पर धीमे धीमे अपना नेट प्रॉफिट को ग्रो करते हुए आपको दिखेगा। कंपनी बढ़िया है बट यहाँ पर सिचुएशन ही ऐसा है दोस्तों, इसीलिए कंपनी को थोड़ा सा यहाँ पर टाइट जो टाइट चल रहा है, बट आने वाले समय में ये कंपनी भी बाउंस बैक करते हुए आपको नजर आ, आएगा। और ये जैसे क्वार्टर न क्वार्टर इसका प्रॉफिट भी जैसे नेट प्रॉफिट रेवेन्यू में जैसे ग्रोथ आता जाएगा दोस्तों, ये कंपनी भी परफॉर्म करेगा। नेक्स्ट बात करेंगे कंपनी के share holding pattern. Throughout the year कोई भी शेयर यहाँ पर प्रोमोटर का प्लेस होते हुए आपको नजर आएगा बिल्कुल भी नहीं। और यहाँ पर देखेंगे, देखिए कोई भी शेयर तो प्लेस है नहीं, बट यहाँ पर इनका जो होल्डिंग है ये भी कांस्टेंट नजर आ रहा है। एफ आई आई देखिए यहाँ पर एफ आई आई के पास पाँच दशमलव दो तीन परसेंट की होल्डिंग है और यहाँ पर एफ आई आई यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग करते हुए नजर आ रहे हैं दोस्तों जून क्वार्टर में।
डीआईआई की अगर बात करेंगे, इन्होंने देखिए अपना माल ज़बरदस्त खरीद लिया है। जून जून क्वार्टर में सत्ताईस दशमलव तीन परसेंट की होल्डिंग अब इंस्टीट्यूशन के पास है। बाकी जो भी है चौदह दशमलव फाइव वन परसेंट ये होल्ड करते हैं बाकी आम पब्लिक दोस्तों, retail investor. Share holding pattern wise भी बेहतरीन और ज़बरदस्त यहाँ पर कंपनी नज़र आता है। नेक्स्ट चलेंगे टीकर टेप वेबसाइट में, यहाँ पर देखिए बारह एनालिस्ट इसको ट्रैक करते हैं दोस्तों। यहाँ इसमें से छः एनालिस्ट इसको बाय करने के लिए सजेस्ट किए हुए हैं और यहाँ पर बाईस दशमलव नौ सात परसेंट की आने वाले समय में कंपनी बढ़त दिखा सकता है। लगभग ये आंकड़ा दोस्तों एक हज़ार नौ सौ इक्यानवे रुपीज़ तक पहुंच सकता है Bata India Ltd. ये जो है टीकर टेप वेबसाइट का ऐसा मानना है। बिल्कुल जा सकता है दोस्तों उन्नीस सौ इक्यानवे क्या दो हज़ार और पच्चीस सौ का भी आंकड़ा छू सकता है Bata India Ltd, क्योंकि कंपनी ऐसा है जिस सेगमेंट में काम करता है, इसका जो बिजनेस है और इनका प्रोडक्ट जो है दोस्तों सालों साल इसका डिमांड बना रहता है। ऐसे में आप बिल्कुल इस कंपनी को ऊपर दोस्तों नज़र बना के चलिए और हो सके तो इसमें आप इन्वेस्टमेंट करके भी चल सकते हैं और अगर आपके पास है इसको धीमे धीमे एक्यूमुलेट भी कर सकते हैं। बाकी इन्वेस्टमेंट करना है या एक्यूमुलेट करना है या सेल करना है दोस्तों, ये कंप्लीट डिसीजन आपका होगा। बस आज के लिए इतना था। वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय हिंद।